हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं BHARTI AIRTEL के बारे में। इस कंपनी को लेकर एक बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ चुकी है सामने, जिसके बारे में डिस्कशन करेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। BHARTI AIRTEL की बात करें तो इस कंपनी को लेकर अपडेट कुछ ऐसा निकल के आ रहा है। कंपनी ने यहाँ पर से बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट किया है। कंपनी सत्ताईस हज़ार करोड़ रुपए से लेकर अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपए का जो पैसा है वो अपने नेटवर्क को इम्प्रूव करने के लिए लगाने वाली है। मतलब कंपनी ने यहाँ पर ऐसा बोला है कि यार ये कंपनी यहाँ पर से फाइव जी नेटवर्क को 2024 के अंदर लाने वाली है। ऐसा यहाँ पर कंपनी की तरफ से अनाउंसमेंट ऑलरेडी आ चुका है, ठीक है। तो ये जो यहाँ पर से अनाउंसमेंट है उसके बाद फाइव जी के ऊपर काम करना पड़ेगा अपने जो यहाँ पर जो भी इनके पास टावर अभी मौजूद है उसको यहाँ पर अपग्रेड करना पड़ेगा। वो सारी चीज़ें यहाँ पर कंपनी को करनी पड़ेगी और इसी चीज़ के लिए यहाँ पर से कंपनी क्या करने जा रही है कि यार ये जो यहाँ पर सत्ताईस हज़ार रुपये से लेकर सत्ताईस हज़ार करोड़ रुपये से लेकर अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपये के आसपास का जो पैसा है वो लगाएगी अपने नेटवर्क को यहाँ पर और ज़्यादा आगे ले जाने के लिए, फाइव जी की तरफ यहाँ पर बना, फाइव जी का यहाँ पर बनाने के लिए, ठीक है। अभी यहाँ पर से एक और बड़ी बड़ी अपडेट ये निकल के आ रही है कि यार BHARTI AIRTEL ने यहाँ पर ये भी अनाउंसमेंट किया है कि जो यहाँ पर से ये जो फाइव जी की जो प्राइसिंग है ना वो यहाँ पर से आप लोगों को आने वाले समय में कोई भी प्रीमियम नहीं देखने को मिलेगी। मतलब ऐसा नहीं है कि यार फोर जी के लिए यहाँ पर से चार सौ निन्यानवे का आप लोग यहाँ पर बैलेंस करवाती हो तो यार उसका यहाँ पर से फाइव जी में छः सौ निन्यानवे का हो जाएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। उसके लिए यहाँ पर से सेम टू सेम प्राइस जो यहाँ पर डेटा है वो जो यहाँ पर प्राइसिंग है वो सेम टू सेम रहेगी, उसके अंदर कोई भी यहाँ पर चेंजेस नहीं रहेगा, ऐसा यहाँ पर कंपनी का अनाउंसमेंट है, ठीक है। अभी आप लोग बोलोगे कि यार ऐसा यहाँ पर से पूछा भी गया कि यार कंपनी के यहाँ पर से ये जो चीज़ है वो क्यों करी जा रही है, मतलब प्रीमियम यहाँ पर प्राइसिंग क्यों नहीं रखी जाने वाली है। तो इसके ऊपर भी कंपनी ने बोला है कि जब भी यहाँ पर से फाइव जी का रोल आउट इंडिया के बाहर बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर ऑलरेडी हो चुका है और जब भी फाइव जी का रोल आउट हुआ है तब तब यहाँ पर से जो प्रीमियम प्राइस है किसी यहाँ पर से मांगी जाती है जब कस्टमर से, तो यार सब लोग यहाँ पर से फाइव जी को अवॉइड करने का ज़्यादा प्रीफरेंस देते हैं, फाइव जी को अवॉइड करते हैं, ठीक है। तो यार इसीलिए यहाँ पर से ये जो कंपनी है वो यहाँ पर अपने आप लोग बोल सकते हो कि यार फाइव जी रोल आउट के ऊपर ध्यान दे रही है और प्रीमियम प्राइसिंग के ऊपर फोकस नहीं करने वाली है, क्वालिटी यहाँ पर से के ऊपर फोकस करने वाली है, ठीक है। कंपनी का यहाँ पर से आप लोग देखने जाओ तो यार कंपनी ने बोला है एनुअल कैपेक्स एवरेज आप लोग यहाँ पर कंपनी की तरफ मतलब कंपनी का एनुअल जो यहाँ पर से पैसा है वो पच्चीस चौबीस पच्चीस हज़ार करोड़ रुपये इसके आसपास लगेगा। और ये जो यहाँ पर से जो डेटा है वो यहाँ पर ऑफिशियल्स के द्वारा निकल के आ रहा है और ये जो यहाँ पर से चौबीस पच्चीस हज़ार करोड़ रुपये अपने नेटवर्क को इम्प्रूव करने के लिए लगा रही है कंपनी। तो इसके अंदर कंपनी क्या करने वाली है, एक तो जो यहाँ पर से ये कंपनी के जो मोबाइल मोबाइल NETWORKS है, मतलब यहाँ पर छोटे छोटे टावर्स है बहुत सारे एरियाज़ में, तो इसको इम्प्रूव करेगी। उसके साथ साथ फाइबर्स को इम्प्रूव करेगी, मतलब फाइबर केबल्स लगे हुए हैं ज़मीन एंड समुद्र में, उसको यहाँ पर से कंपनी इंप्रूव करने वाली है। इसी के साथ साथ कंपनी यहाँ पर से broadband and enterprise technology data centres को भी ये कंपनी बनाती हुई नजर आएगी, ठीक है। तो कुछ ये अपडेट निकल के आ रही है यहाँ पर से BHARTI AIRTEL को लेकर, जो आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। मेरे को ऐसा लगता है कि भाई वोडाफोन आइडिया है ना, वो बहुत ज़्यादा पीछे छूट सकता है। आप लोग यहाँ पर पूरी रेस में देखने जाओ ना टेलीकॉम इंडस्ट्री की, तो रिलायंस जियो अभी सबसे आगे है, जिसके पास बहुत अच्छा पैसा है, सबसे ज़्यादा यहाँ पर पावर है। उसके बाद यहाँ पर एयरटेल आता है और वोडाफोन आइडिया बहुत ज़्यादा पीछे है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। पर यहाँ पर देखते आने वाले समय में BHARTI AIRTEL यहाँ पर इस सारी चीज़ों को कैसे एग्जीक्यूट करता है। बाकी BHARTI AIRTEL के शेयर में करना क्या चाहिए इसकी बात कर लेता है टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से। BHARTI AIRTEL की बात करें तो भाई कंपनी के शेयर में एक चीज़ मैं आप लोगों को ज़रूर से बोलूँगा, बहुत सारे सपोर्ट्स एंड रजिस्टेंस लेवल आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कंपनी का शेयर बहुत अच्छे अच्छे लेवल्स के ऊपर सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग देखने जाओ तो भाई इतने सारे सपोर्ट के ऊपर कोई भी यहाँ पर बंदा देखने जाएगा कि यार कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए, तो उसके लिए यहाँ पर से शायद आप लोग ऐसा बोल सकते हो कि यार थोड़ा पेचीदा हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए आप लोगों को यहाँ पर से एक बहुत ही अच्छा यहाँ पर लेवल में दिखा देता हूँ। देखो जो कंपनी का शेयर आने वाले समय में आठ सौ रुपये के नीचे जाता है तो आप लोगों को यहाँ पर इस कंपनी के शेयर में यहाँ पर से किस लेवल के ऊपर खरीदारी करनी है पता है, यहाँ पर से सात सौ चौबीस रुपये का लेवल है, उसको यहाँ पर आप लोग एक बाइंग जोन लेकर चल सकते हो। और नीचे की तरफ यहाँ पर कंपनी का शेयर छः सौ चालीस रुपये पर आता है, तो एक स्ट्रॉन्ग बाइंग जोन आप लोग ऐसा बोल सकते हो। तो ये दो तीन लेवल्स है जहां पर कंपनी के शेयर में खरीदारी करने के मौके हैं। आप लोगों को हर एक लेवल्स के ऊपर खरीदारी करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इनमें से कोई भी यहाँ पर से दो लेवल ले लो, वहाँ पर आप लोग एक चीज़ याद रखना, आप लोग यहाँ पर से सात सौ अस्सी रुपये का लेवल ले, ले रहे हो तो यार उसके तीन स्टेप पीछे का लेवल लेना, ठीक है। मतलब यहाँ पर से आप लोग ये दोनों लेवल में से कोई एक लेवल ले सकते हो, मतलब सात छः सौ पचहत्तर रुपये का या छः सौ चालीस रुपये का लेवल आप लोग इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करने का लेना, ठीक है। तो आप लोग इस कंपनी के अंदर हर यहाँ पर से लेवल्स के ऊपर खरीदारी करने की कोशिश मत करना। कंपनी यहाँ पर से बढ़िया है, कंपनी के अंदर कोई दिक्कत नहीं है, पर कंपनी के शेयर को यहाँ पर से अभी मेरे को ऐसा लगता है थोड़ा सा और टाइम देना पड़ेगा। और रही बात इस कंपनी के अंदर बिकवाली करने की, तो जो आप लोग इस कंपनी के शेयर में बिकवाली करना चाहते हो तो आठ सौ चालीस रुपये का लेवल और आठ सौ पचास पंचावन रुपये का लेवल है, जहाँ पर आप लोग शॉर्ट टर्म के लिए बिकवाली कर सकते हो। बाकी मेरे को ऐसा लगता है आने वाले समय में कंपनी का शेयर बहुत जल्द आप लोगों को एक हज़ार रुपये के पार जाता हुआ देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये था हमारा एनालिसिस इस कंपनी को लेकर, जो आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। इन्वेस्टेड हो तो भाई होल्ड एंड कंटिन्यू करना, इन्वेस्टेड नहीं हो तो जैसे मैंने बताया लोअर लेवल्स के ऊपर खरीदारी करने के मौके मिलते हैं तो आप लोग कर, खरीदारी करके चल सकते हो, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.